नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, पिछले एपिसोड में हमने आपको इर्रिगेशन डिपार्टमेंट के बारे में बताया था कि किस तरीके से कार्यों का अंजाम दिया जा रहा है और कितने घटिया तरीके से काम किया जा रहा है। अब इसी संबंधित हम कुछ अहम जानकारी आप तक लेकर आए हैं। दोस्तों, इर्रिगेशन डिपार्टमेंट का काम एक दो कामों का आज हम जिक्र करेंगे। एक काम जो एनटीपीसी मौदा तक एक नहर का काम है, जिसका काम शुरू भी है और यह काम बी पटेल नामक किसी व्यक्ति को या कंपनी को मिला था। सूत्र बताते हैं कंपनी किसी गुजरात की कंपनी थी। कोरोना के पहले इसको काम मिला, काम किया, कई लोगों के पैसे अटकाया, लोगों को बेवकूफ़ भी बनाया बी पटेल ने, और यहाँ से वो चला गया, यानी कि भाग गया, छोड़कर चला गया। जब उसके पास में कर्जा, पैसा या फिर जो भी चीज़ें हैं, सारी चीज़ें हुई होगी तो वो छोड़कर चला गया। दूसरी बात कि इसमें कई आरे बिल, जो रनिंग बिल होते हैं जिसे कहते हैं, बीच बीच में निकाला जाता है, कई आरे बिल निकल चुके हैं। ये काम लगभग 33 करोड़ रुपए का बताया जाता है। बी पटेल तो गुजरात चला गया है, फिर इस काम को यहाँ पे किसी खंडेलवाल, कोई खंडेलवाल हैं जो वो देख रहे हैं। अब खंडेलवाल कौन है, क्या है, अगले एपिसोड में वो हम आपको बताएंगे। अब इसमें जो काम किया जा रहा है, इतने खराब तरीके से काम किया जा रहा है। 33 करोड़ कोई मामूली रकम नहीं होता है, और ये रकम बी पटेल, खंडेलवाल या कोई सरकार के अधिकारी अपने पॉकेट से खर्च नहीं कर रहे हैं। ये एक आम व्यक्ति, आम जनता का पैसा है, हमारा, आपका और किसी गरीब मजदूर का पैसा है। और इस पे अगर इस काम को इस तरीके से अंजाम दिया जा रहा है तो फिर इसमें जो लिप्त अधिकारी है उनके ऊपर एक बड़ा क्वेश्चन मार्क उठता है। दूसरे काम के अगर हम जिक्र करें तो वो पारशिवनी तहसील से है। बीसी बियानी को वो काम था, लेकिन उसके सब कॉन्ट्रैक्टर बने दयाशंकर सिंह। सूत्र बताते हैं कि 13 से 14 आरे बिल, बीच बीच में जो बिल निकाले जाते हैं, 13 से 14 आरे बिल निकाल चुक, निकल चुके हैं और यह काम लगभग 10 करोड़ रुपए का है। 5 से 6 किलोमीटर का यह काम है और इसमें भी वही गड़बड़ियां हैं। जब इन दो कामों के एक अधिकारी, जैसे इसके अलग जेई हैं, दूसरे काम के अलग जेई हैं, दोनों काम के दो जेई हैं, लेकिन दोनों काम के डिप्टी एक ही हैं, डिप्टी इंजीनियर जिनका नाम है मुकुंद डांगे। मुकुंद डांगे से हमने बातचीत करने की कोशिश की। पहले तो 4-5 दिन तक उन्होंने फ़ोन का रिस्पॉन्स ही नहीं दिया, क्योंकि मैं फील्ड विजिट करके जा चुका था, तो हो सकता है कि उन्हें जानकारी मिल गई हो कि कोई प्रेस वाले आए थे और काले कारनामों का सब कुछ देख कर गए हैं। काफ़ी मशक्क़त करने के बाद हमारे उनसे बातचीत होती है और मुलाकात भी होती है डिवीज़न में, आधे घंटे तक बातचीत होती है, सब सारे सवाल जवाब होते हैं। फिर वो मुझे बोलते हैं कि 2-3 दिन में हम आपको इसके ऊपर में स्टेटमेंट देंगे। 2-3 दिन बीत जाने के बाद वो बोलते हैं कि हम इस पर स्टेटमेंट नहीं दे सकते, हमारे वरिष्ठ स्टेटमेंट दे सकते हैं। एक सवाल है मुकुंद डांगे जी, आप फील्ड पे जाते हैं, जेई के साथ में आपका कोऑर्डिनेशन होता है, इतने बिल निकल चुके हैं, लेकिन आपको एक स्टेटमेंट देने में प्रॉब्लम क्या है? ऐसा कहा जाता है कि जो गलत करते हैं, गलत इरादे से काम करते हैं, वही सामने आके बोलने से कतराते हैं और सच बोलने से कतराते हैं।
और शायद मुकुंद डांगे उनका एक उदाहरण बन सकते हैं। आने वाले समय में हम ये भी देखेंगे कि आखिर मुकुंद डांगे अगर स्टेटमेंट नहीं दे रहे हैं तो इनका एग्जीक्यूटिव जो प्रवीण छोड़ हैं, हम उनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे। और दूसरी बात कि ये देवेंद्र फडणवीस के ज़िले का काम है और जल संपदा मंत्रालय भी देवेंद्र फडणवीस के पास ही है। इस मुद्दे को हम देवेंद्र फडणवीस जी से ही बातचीत करेंगे कि आखिर इस तरीके से जो नहर के कामों में सिर्फ इस दो तहसील की बात नहीं है, जितने भी डिवीज़न हैं, जितने भी जेई हैं, वो सभी के लिए ज़रूरी है कि उनके उनके क्षेत्र में किस तरीके का वो काम करते हैं। अभी जो हम बात कर रहे हैं दयाशंकर सिंह के काम को और बी पटेल के जिसका काम खंडेलवाल देख रहे हैं उस काम के बारे में, इसमें जो मुरुम डाला जा रहा है, उसमें जो गाड़ियाँ चल रही हैं, एक तो रॉयल्टी नहीं है, तो रॉयल्टी इनका कहना है कि हम एडजस्ट कर लेते हैं, वसूल कर लेते हैं, चलिए ठीक है, उसको हम मान भी लेते हैं। लेकिन जो जिस गाड़ियों से, जिन ट्रकों से वहाँ पे मुरुम डाला जा रहा है, कईयों के पेपर एक्सपायर है। अगर कोई हादसा हो जाता है उस बीच में, क्योंकि वो डांबर रोड पे जाते हैं, बनपुरी करके गांव है, अलग-अलग गांव से वहाँ पे वो काम कर रहे हैं, फिर उस हादसे का जिम्मेदार आखिर कौन होगा? बिना पेपर के गाड़ी, बिना फिटनेस, बिना इंश्योरेंस के गाड़ियाँ चला रहे हैं। कई गाड़ियाँ हैं जैसे चल रहे हैं, पंद्रह साल पुरानी गाड़ियाँ चल रहे हैं बिना पेपर के। आखिर इतने गैर जिम्मेदार कोई अधिकारी कैसे हो सकते हैं? अपने आप में एक बड़ा प्रश्न है। जो चीज़ें हम जैसे व्यक्ति को, जो सामान्य व्यक्ति उसको दिख रहा है, लेकिन जो टेक्निकल लोग हैं, जो इंजीनियर है, जेई हैं, डिप्टी, उनको क्यों नहीं दिखाई देता है? क्या उनको सिर्फ बिल कैसे निकालना और बिल के बिल के पीछे होने वाले फायदे की फिक्र है, इसलिए इन कामों पे ध्यान नहीं दिया जाता? अपने आप में एक बड़ा प्रश्न निर्माण होता है। लेकिन अब फायदे की नहीं, किसान के, गरीब के फायदे के लिए सोचने की आवश्यकता है। और इसलिए हम देवेंद्र फडणवीस से भी कोशिश करेंगे कि जैसे ही मौका मिले उनसे बातचीत करेंगे कि आखिर उन इन, इन, इन कामों पे उनका कितना ध्यान है, क्योंकि ये काम बहुत पहले का है, जब अजीत पवार के पास में मंत्रालय था तब का है, और अभी ये मंत्रालय खुद देवेंद्र फडणवीस के पास में है। आप देखते रहे, हमारे साथ बने रहे। आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ।